अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Faizan tutorial channel. दोस्तों, अगर आपने अपनी जो परमानेंट सिम है या अपनी कोई भी सिम किसी दूसरे network के ऊपर कन्वर्ट करवा रखी है और आपको भी जो nts या ppsc या इस तरह के जो भी government organizations होती हैं उनके मैसेजेस रिसीव नहीं होते, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। दोस्तों, मेरा जो परमानेंट नंबर है वो बेसिकली ufone का है, उसको मैंने जैज़ के ऊपर कन्वर्ट करवा के रखा हुआ है। चूँकि ufone के पैकेजेस वगैरह उनकी सर्विसेज मुझे पसंद नहीं है। जैज़ जो है हर एक बंदे के पास होती है, जैज़ को यूज़ करना हो हर कोई पसंद करता है। लेकिन नंबर मेरा परमानेंट है, अब मैं नंबर को तो चेंज नहीं कर सकता क्योंकि मेरे काफ़ी ज़्यादा जान पहचान वाले हर बंदे के पास यही नंबर है। तो ऐसे में नंबर को कन्वर्ट करवा लेना एक मजबूरी बन जाती है। तो नंबर को जब मैंने कन्वर्ट करवाया हुआ है, अब इसके अंदर मुझे प्रॉब्लम्स ये पेश आती हैं कि जब मुझे दूसरे ये कुछ गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन से या कुछ कंपनी से मैसेज आने होते हैं, जैसे कि nts से, ppsc से या किसी भी government organization से, जैसे कि आप किसी गवर्नमेंट की जॉब के लिए अप्लाई करते हैं उसके मैसेज आने होते हैं, तो वो मैसेजेस आपको रिसीव नहीं हो पाते। तो दोस्तों, इसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि आपने जिस network के ऊपर अपनी सिम को कन्वर्ट करवाया हुआ है उस network network वालों के से आप राब्ता करें, उनको कांटेक्ट करके कहें कि मेरी ये जो sms ब्लॉक की सर्विस है, ये जो S M S promotional SMS block की सर्विस है, इसको बंद कर दें। तो अगर तो आप प्रमोशनल sms ब्लॉक की सर्विस को बंद करवा लेते हैं तो किसी हद तक ये मसला सॉल्व हो जाता है। किसी हद तक सॉल्व होने का यह मतलब है कि कुछ मैसेज आपको रिसीव होने शुरू हो जाएंगे, लेकिन कुछ मैसेज आपको उसके बावजूद भी रिसीव नहीं होंगे। दोस्तों, मैंने इस चीज़ के ऊपर पूरी इन्वेस्टिगेशन की है। मेरा ufone का ufone की सिम है, उसके ऊपर एक ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ से मैसेज रिसीव नहीं होते थे, तो मैंने इनको कंप्लेन की। कंप्लेन करने के बाद जैज़ के ऊपर मेरी सिम है, मैंने उनको कंप्लेन करके हाईलाइट किया इसको, और काफ़ी देर मेरी दस पंद्रह दिन उनसे ना लगातार बात होती रही। हर दो तीन दिन बाद उनकी मुझे कॉल आती थी। तो उन्होंने अपना जो पूरा सेटअप था, पूरा सिस्टम था, उसको अच्छी तरह से चेक करके मेरे नंबर को अच्छी तरह से देखा कि इसके अंदर कोई प्रॉब्लम आ रहा है कन्वर्ट होने की वजह से कि नहीं। तो उन्होंने ये सारा सिस्टम देखने के बाद मुझे बताया कि हमारे यहाँ से हमारे एंड पर इस चीज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर कंपनी आपको मैसेज भेज रही है तो वो आपको रिसीव होने चाहिए। तो फिर दोस्तों ये प्रॉब्लम कहाँ पर आता है? तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो सेंडर होते हैं, जो सेंड करने वाले होते हैं sms, उनके सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम है। अगर एक कंपनी है वो मैसेजेस सेंड कर रही है, जैसे कि nts वाले मैसेज सेंड कर रहे हैं, वो अगर ufone का कोड है ज़ीरो डबल थ्री फाइव या ज़ीरो डबल ज़ीरो ट्रिपल थ्री, तो वो इसको एज अ ufone रिकॉग्नाइज करके मैसेज सेंड करती है। लेकिन अगर वो इसको एज अ जैज़ रिकॉग्नाइज करके मैसेज सेंड करना चाहे तो वो मैसेज सेंड नहीं होते। ये उनके अपने जो सेंडर्स होते हैं उनके सिस्टम का फॉल्ट है। इसकी एग्जांपल मैं आपको ये देता हूँ कि जैसे कि दराज की बात करते हैं, दराज के जो मैसेजेस हैं वो मुझे रिसीव हो जाते हैं, लेकिन मुझे nts के मैसेज रिसीव नहीं होते। अब दराज वालों का जो सेटअप है, उनका जो सिस्टम है, मैसेज सेंडिंग सिस्टम, उन्होंने इतना उसको एडवांस किया हुआ है कि चाहे नंबर कन्वर्टेड हो वो तब भी मैसेज सेंड हो जाएंगे। अच्छा, एक और बात कर लेते हैं। नॉर्मली ये जो मैसेज सेंडिंग का इशू होता है ये ज़्यादातर जो कोड से मैसेज आते हैं उन पर नहीं होता। जैसे कि फॉर एग्जांपल HBL वालों का कोड है four two five zero, four two five zero, इस तरह कोड से मैसेज आएगा, कोई इशू नहीं होगा। इसी तरह से ट्रिपल वन से मैसेज आना है या किसी भी कोड से मैसेज आना है फिर इशू नहीं होता। लेकिन अगर आपको जहाँ से मैसेज रिसीव होता है वो कोड नहीं होता, कोई वर्ड होते हैं, जैसे कि दराज का मैसेज आता है D A R S Z लिखा होता है, nts का मैसेज आता है nts लिखा होता है, उसके अंदर नंबर कोई भी नहीं होता। तो ये वाले जो मैसेज होते हैं ना जो नाम से आते हैं इन इनको रिसीव करने में इशू होता है, लेकिन जो कोड से आते हैं उनको रिसीव करने में इशू नहीं होता। उसके बाद बात कर लेते हैं समटाइम बैंक के जो मैसेजेस हैं वो तो कोड से ही आते हैं, उनमें भी समटाइम इशू हो जाता है, लेकिन वो जो बैंक बैंक वाले हैं उनसे फिर आप राब्ता करके उनको कह सकते हैं जी मेरी सिम इस, इस तरह से कन्वर्टेड है तो इसका मुझे कोई हल बता दें। तो जितने भी बैंक वाले हैं अगर वो इस चीज़ पर मसला करते हैं कन्वर्टेड सिम पर, तो उन्होंने उसका कोई ना कोई सेटअप रखा होता है, वो आपको कोई कोड या तो वहाँ से आपका सिस्टम में अपडेट कर देते हैं खुद ही, या फिर आपको बताते हैं कि आप फलां एक नंबर है इसके ऊपर मैसेज करें, इस इस तरह से अपना network लिख कर, तो आपका network हमारे सिस्टम के अंदर अपग्रेड हो जाएगा। उसके बाद में फिर आपको मैसेजेस जो हैं वो रिसीव होना शुरू हो जाते हैं। अच्छा दोस्तों, एक और मैं आपको यहाँ पर मज़े की बात बताता हूँ। ये जो कन्वर्ट करवाने से sms ना रिसीव होने वाला मसला है ये हमेशा नहीं होता। हमेशा ना होने का ये मतलब है कि अगर मैंने ufone की सिम जैज़ पे करवाई है कन्वर्ट तो इसमें यह मसला मुझे पेश आ रहा है, लेकिन मैंने ufone की सिम एक अपनी telenor पे कन्वर्ट करवा रखी है, उसमें यह इशू बिल्कुल भी फेस आपको करने को नहीं आता। तो दोस्तों ये networks का आपस में भी हम इसको कह सकते हैं कि क्लैश है कि एक network ufone अगर जैज़ पे जाता है तो इन दोनों का क्लैश है कि कि आपको फिर यानी कि ये तमाम मैसेज रिसीव होना बंद हो जाते हैं। लेकिन अगर ufone की सिम telenor पे जाती है तो फिर आपको कोई भी मैसेजेस का इशू नहीं होता, फिर nts के मैसेज भी आते हैं, सारे मैसेजेस आपको रिसीव होते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ को आप अगर अपने तौर पर हल करवाना चाहते हैं कंपनी से राब्ता करके तो ये मसला हल नहीं होगा। तो इसके लिए बेहतर यही है कि अगर आपने nts के मैसेज रिसीव करने हैं, ppsc या इस तरह की जो भी गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जब आप अप्लाई करते हैं तो आप हमेशा अपना नॉन कन्वर्टेड नंबर ही वहाँ पर दें। कन्वर्टेड नंबर के ऊपर sms को रिसीव करना या ना करना एक रिस्क आपके लिए साबित हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको इस वीडियो के अंदर जो मैंने बातें शेयर की हैं अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।